हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो आज मैं आपके लिए प्रियांशी DUCA की तरफ से रिलेशन एंड फंक्शन का पार्ट थर्ड लेकर आई हूँ। इसमें हम क्या करने वाले हैं, इंट्रोडक्शन पार्ट में जो जो टॉपिक्स हमने पढ़े थे, कौन कौन से टॉपिक्स पढ़े थे रिलेशन में, रिलेशंस के बारे में, उससे रिलेटेड हमने कि को डोमेन्स क्या होते हैं, डोमेन्स क्या होते हैं, रेंज क्या होते हैं, वो टॉपिक पढ़ा था। फर्स्ट एक्सरसाइज में हमने क्या करा था, उससे हटकर जो सेकंड एक्सरसाइज है ना, उसमें आज हम करने वाले हैं कि क्वेश्चन जो बने हैं वो उसमें फाइंड क्या करना है, डोमेन्स, रेंज एंड कोडोमेन होता क्या है, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस क्या आते हैं। तो वो एक्सरसाइज आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आपकी 2.2। तो करते हैं स्टार्ट, एनसीईआरटी एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। सिर्फ ठीक है, देखो अब एक्सरसाइज 2.2 दे रखा है। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। Question first, let a equals to 1 2 3 dot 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 14 तक आपको दे रखे हैं, नेचुरल नंबर्स हैं आपके ये 1 से 14 तक। डिफाइन अ रिलेशन आर, और एक रिलेशन दिया गया है ए से लेकर ए तक का, मतलब इसका ही रिलेशन इसी के साथ है, ए सी का रिलेशन इसी के साथ है। और क्या बोला गया है, आर जो रिलेशन है वो क्या है, यहाँ देखो x y such that three x minus y equals to zero, किसके इक्वल है, क्या हो गया आपका ये x y such that three x minus y equals to zero. बहुत इजी चैप्टर भी है ये, बहुत इजी एक्सरसाइज भी है। तो देखो यहाँ अब क्या करना है मुझे, सिंपल सा है, मेरे पास जो अरेंजमेंट, जो मेरे पास एरो डायग्राम में जो फर्स्ट ए दे रखा है क्या है, 1 2 3 4 डॉट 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 14 तक दे रखे हैं। तो मुझे क्या करना है, मुझे दूसरे वाले की x की वैल्यू पुट करके y की वैल्यू निकालनी है। सिंपल ये काम करना है। क्या करूंगी, अगर मैं x पहले 1 लेती हूँ, इसमें पुट करती हूँ तो 3 1 माइनस y equals to zero, ये इधर आ जाएगा, तो 3 y पॉजिटिव, पहली वैल्यू तो आ गई 3, क्या आ गई ये वैल्यू आपकी 3 आ गई, ये आपकी वैल्यू आ गई 3 आ गई। अब ये जो वैल्यू 3 आ रही है ये आपकी क्या है, दूसरे वाले एलिमेंट्स की, दूसरे वाले सेट की, क्या आपके ये वो एलिमेंट्स फाइंड हो गए, एक तो दे रखा है दूसरे वाले जो बी ले लेंगे उसकी निकल गई y, सॉरी 3, 1 का रिलेशन बन गया 3 के साथ ऐसे। अब मैं 2 पुट करूं, तो आप देखो थ्री, ये टू हो जाएगा, वाई उधर ही ले जाती हूँ मैं, सिक्स आ गई। सेकंड पुट करने पे यहाँ सिक्स आ गई, सिक्स लिख देती हूँ। अब मैं क्या पुट करूंगी, अब मैं फोर पुट कर लेती हूँ, थ्री पुट कर लेती हूँ, same as it is, three three जो है ये नाइन हो गया। तो यहाँ पे जो y की वैल्यू आई है दोस्तों वो कितनी आ गई, नाइन आ गई। फोर पुट करूंगी तो कितना आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा, ठीक है, फोर के यहाँ ट्वेल्व आ गई, ऐसे फोर्टीन तक है स्टिल, ये आपको करना है। फाइव, अगर मैं फाइव का करूं तो फाइव फोर से आप फाइव सिक्स फिफ्टीन हो गया, ये बन गई मेरे पास दो। अब मुझे निकालना है क्या क्वेश्चन में, बोला है कि write down its domain and codomain range. इस दो में ये मैंने एरो डायग्राम क्यों बनाई है, ताकि मैं इसके थ्रू हमारे डोमेन्स, हमारे कोडोमेन्स और रेंज निकाल सकूं। अब जिन्हें यहाँ पे नहीं पता कि डोमेन्स क्या होते हैं, कोडोमेन्स क्या होते हैं, रेंज क्या होते हैं, तो फर्स्ट काम क्या है, इंट्रोडक्शन पार्ट देखो, उसमें मैंने सब समझाया, बताया है आपको कि तीनों चीजें क्या होती हैं। कंफ्यूज हो जाते हैं कई बार हम इसमें कि डोमेन्स क्या होते हैं, रेंज क्या होते हैं और कोडोमेन्स क्या होते हैं। ये बनाते हैं, ध्यान से देखना बिल्कुल। ए टी इसमें था one two three four five six till fourteen तक, राइट, ये थे। अब दूसरी बात, दूसरे में मेरे पास वन पे थ्री आया और क्या आया था, six nine six nine twelve fifteen dot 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 निकल जाएंगे। मुझे अब क्या करना है, मुझे सबसे पहले इसमें डोमेन बताना है क्या होता है, आपके कोडोमेन्स क्या होते हैं और आपकी रेंज क्या होती है, ठीक है। पहले यहाँ देखो, वन का थ्री के साथ, टू का सिक्स के साथ, थ्री का इसके साथ, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, डॉट डॉट डॉट, यही चलता रहेगा। ये क्या बन गया, आपस में रिलेशन बन गया। वन का थ्री के साथ वो पेयर बना, टू का सिक्स के साथ बना। तो जहां पर बी वाले में, सेकंड वाले सेट में जो इमेज बन रही है, ये पूरी तो रेंज है, पर ये इमेज जो बन रही है वो थ्री के साथ, सिक्स के साथ, नाइन के साथ, ट्वेल्व। तो यहाँ पे आ जाएंगे आपके three six nine twelve dot dot dot, ये आपकी रेंज आ जाएगी। क्या आ गई दोस्तों, ये रेंज। मैं यहाँ बात कर रही हूँ आपकी डोमेन और कोडोमेन। तो डोमेन आपके पास क्या है, one two three four five and six, ये डॉट डॉट यही हो गया। और वही आपकी कोडोमेन है, क्योंकि मुझे फोर्टीन तक ही दे रखा तो फोर्टीन तक पेयर बन रहे हैं। क्या दे रखा है, अब मुझे यहाँ पे भी देखो, ये भी सेम ही हो जाएगी।
तो ऐसे आपको डोमेन्स, रेंज और को डोमेन निकालने के लिए क्वेश्चंस आएंगे दोस्तों। बहुत ही आसान तरीका था, ऐसे ही आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं। पूरी एक्सरसाइज में आपको यही तीन चीजें निकालनी है कि डोमेन क्या है, को डोमेन क्या है, रेंज क्या है। ठीक है, आपको बिल्कुल इजी तरीके से करना है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन सेकंड क्या बोला है कि define a relation R on the set N of natural numbers by R. क्या बोला गया है कि एक रिलेशन बताना है R set N natural numbers का, ऑफ जो आर रिलेशन बन रहा है उसके क्या दे रखी है, बोला है ध्यान से देखो, X Y such that Y equals to X plus five दे रखा है। अब यहाँ पर एक्स क्या है, एक्स एक नेचुरल नंबर है। अब वो नेचुरल नंबर फोर से छोटा लेना है हमें, फोर से छोटा लेना है, नेचुरल नंबर है जो लेस देन है फोर से, ठीक है, और X Y belongs to natural number. ये आपको दे रखी है एक सेट बिल्डर फॉर्म में रिलेशन, ये आर के बराबर है। अब इसके थ्रू मुझे क्या करना है, मुझे इसे रोस्टर फॉर्म में लिखना है, उसके साथ साथ मुझे डोमेन एंड रेंज भी निकालने हैं। तो पहले रोस्टर फॉर्म के लिए काम करते हैं। सबसे पहले नेचुरल नंबर लेने हैं और y की वैल्यू निकालनी है। x आप जो भी पुट करोगे नेचुरल नंबर, x हम क्या क्या ले सकते हैं, नेचुरल नंबर वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, क्या फोर लूंगी? नहीं, क्योंकि बोला क्या है फोर से छोटे होने चाहिए वो नेचुरल नंबर, तो इसे मैं रफी कर देती हूँ। ये तीन नंबर मैं लेके y की वैल्यू फाइंड करूंगी। Y इक्वल्स टू पहला वन लिया फाइव, y की वैल्यू आ गई सिक्स, फिर मैंने y क्या लिया टू प्लस फाइव सेवन आ गई, then y three plus five eight आ गई। तीन वैल्यूज निकल गई। क्या बना दूंगी अब आपके लिए, एरो डायग्राम बनाएंगे। सेम वही मेथड है, वही तरीके से करना है। मैंने यहाँ देखो क्या थी, दो चीजें थी, एक ए था बी, ए के अंदर एक्स आ रहे हैं, एक्स आपने वन लिया तो मेरे पास y कितना निकला सिक्स, एक्स आपने कितना लिया टू लिया, y निकल गया सेवन, फिर आपने x थ्री लिया, y निकल गया एट, बन गए। अब इसमें क्या है, ये चीज तो हो गई। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले तो लिखूंगी कि रोस्टर फॉर्म क्या है जो मुझे फाइंड करनी थी। रोस्टर फॉर्म कैसी होती है आपकी, रोस्टर फॉर्म के बारे में सेट चैप्टर में पढ़ा होगा, तो सेट चैप्टर जिन्होंने यहाँ पे अच्छे से पढ़ रखा है तो उन्हें तो पता चल जाएगा, और जिन्होंने नहीं पढ़ा तो पहले उस चैप्टर को पढ़ो, तब रिलेशन एंड फंक्शन समझ में आएगा, क्योंकि इसमें सेट से रिलेटेड ही है। वो पढ़ोगे, वो चैप्टर इससे पूरा का पूरा रिलेट कर रहा है, तो सबसे पहले सेट्स पढ़ना। देखो रोस्टर फॉर्म वन और सिक्स जो पहला पेयर बना, दूसरा आपका टू का सेवन के साथ बन गया, क्या वन का ही सिक्स, टू का ही सेवन, फिर थ्री और एट, सिर्फ इतने सही। ये तो सिंगल सिंगल, वन का सेवन के साथ भी बन सकता है, ऐसे ही वन का एट के साथ भी बन सकता है, ऐसे ही टू का सेवन के साथ, टू का एट के साथ, ऐसे ही थ्री का सेवन के साथ और थ्री का ही एट के साथ। थ्री सेवन हो गया ना, टू का सेवन हो चुका है, सॉरी यहाँ पे मैंने सेम कर दिया, टू का सेवन हो गया, टू का सिक्स के साथ, same as it is one का सेवन हो वन का सिक्स हो चुका है और वन का सेवन, वन का एट हो गया, टू का सिक्स आपका ये थ्री का एट हो गया, थ्री का एट हो गया, थ्री का सेवन हो गया, थ्री का सिक्स, टू का सिक्स, टू का एट, टू का सेवन। ये आपके बन गए रोस्टर फॉर्म। जितने भी ऑर्डर पेयर्स बन रहे थे उनको मैंने रोस्टर फॉर्म में लिख दिया, ये हो गए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि आपको क्या निकालना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है कि डोमेन चाहिए मुझे और दूसरे मुझे रेंज की वैल्यू चाहिए। तो डोमेन ये रहे, रेंज ये रहे, सिंपल। डोमेन आपके पास ये है और सबके साथ बन रहे हैं पेयर्स, और ये सेकंड वाले टर्म्स जो है वो आपको रेंज हो गए हैं। तो आप लिख सकते हो यहाँ पर डोमेन क्या है आपके पास, वन टू थ्री, रेंज क्या है आपके पास सिक्स सेवन और एट। ये आपके आंसर्स निकल गए। इजी था क्वेश्चन, कुछ नहीं करना, कंडीशन दी उसके अकॉर्डिंग हमने रोस्टर फॉर्म बनाई, मतलब एरो डायग्राम बनाई, और उसके बाद क्या डोमेन और रेंज लिख देना। पूरी एक्सरसाइज में यही है, बहुत ही आसान तरीका, बिल्कुल इजी था, कोई टफ नहीं था, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन थर्ड। क्वेश्चन थर्ड क्या कह रहा है, A equals to one two three five and B equals to four six nine. क्या बोला है, दो हमें सेट्स दिए हैं, डिफाइन रिलेशन दिया है ए टू बी। ए और बी का जो रिलेशन बताया है वो क्या बताया है कि X Y such that, X Y such that the difference between X and Y is odd. बोला है क्वेश्चन में कि अगर हम एक्स और वाई दोनों का डिफरेंस करते हैं तो वो जो आंसर आएगा वो ओड होना चाहिए। क्या होना चाहिए, कंडीशन दिए ओड होना चाहिए, और वाई जो है वो बी से बिलोंग कर रहा है, रोस्टर फॉर्म में लिखना। तो देखो जो रिलेशन दे रखा है वो क्या दे रखा है, क्या दे रखा है, X Y such that difference x minus y क्या होना चाहिए आपका, x minus y is odd होना चाहिए, ठीक है। ये चीज क्या हो गई, ऑड हो गई। अब ऑड के साथ क्या होना चाहिए कि x जो है वो a से बिलोंग कर रहा है और y भी जो है वो b से बिलोंग कर रहा है, ये दो चीजें भी होनी जरूरी है। तो ये आपका r हो गया, ये रिलेशन था। अब मैं इसको कैसे करूंगी इजी बनाने के लिए, सिंपल सी बात है, x मेरे पास a देखो इधर, ये दे रखा है, इन दोनों का डिफरेंस क्या आना चाहिए, ओड आना चाहिए। X ये होता है, b y होता है, ये x है, ये y, दोनों का डिफरेंस ओड आना चाहिए। ध्यान से देखना। वन को मैं फोर में से माइनस, मतलब फोर में से वन जाएगा तो कितना आ जाएगा, ये ये मैंने आपको बताया एक्स माइनस वाई ओड आना चाहिए। फोर में से वन जाएगा कितना बच जाएगा, थ्री, थ्री ओड नंबर है, ले सकते हैं। पहला पेयर बन जाएगा, अगर मैं फोर माइनस वन करूंगी थ्री ओड है, है ये पेयर बन गया। क्या अब मैं फोर और वन पेयर बन गए, तो पहला पेयर बन गया वन और फोर। ये रोस्टर फॉर्म में लिख रही हूं मैं यहाँ, ठीक है। सिर्फ वन, फोर में से वन गया, कितना बच गया, थ्री बच रहा है, तो थ्री ऑड है, है फर्स्ट पेयर बन गया। क्या सिक्स में से वन जाने पे फाइव बचेगा, बन गया पेयर। नाइन में से वन जाएगा तो कितना आ जाएगा, eight. Eight is your odd, नहीं इवन नंबर है, तो ये पॉसिबल नहीं है। क्या टू में से फोर गया, फोर में से टू कैंसिल कर दें, कितना बचेगा, two. Two is also even number. Six में से फोर में से वन गया, ये तो हो गया ना, फोर में से वन लिखो या वन में से फोर तो हो गया। अब ऐसे ही टू का सिक्स से करेंगे तो फोर बच रहा है, तब भी नहीं। क्या टू का नाइन से करूं, सेवन आ जाएगा, नाइन में से टू जाएंगे तो कितना आ गया दोस्तों, सेवन आ गया। अब जब ये सेवन आ गया तो सेवन ओड है, तो मैं नेक्स्ट पेयर बना लेती हूँ टू और नाइन का, राइट। ऐसे थ्री के लिए देखूं, थ्री का फोर में से थ्री गया वन, ये हो गया। अब फोर का टू के साथ देखूं तो टू बचेगा, नहीं है। फोर का थ्री के साथ देखूं वन बच गया, हो गया। सिक्स का थ्री के साथ थ्री आएगा, थ्री हो जाएगा। नाइन में से अगर आपके थ्री जाते सिक्स बचते हैं, बट सिक्स इज इवन, तो ये आपके बन गए जो भी पेयर बने, ये रोस्टर फॉर्म है और यही आपका रोस्टर फॉर्म के साथ क्या निकल गया, आंसर भी निकल गया। क्या निकल गया दोस्तों, आंसर भी फाइंड हो गया। ऐसे ही क्वेश्चन करने थे, बहुत इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब क्वेश्चन फोर्थ देखो क्या है, द फिगर 2.7, जो पिक्चर आपकी ये मैंने डायग्राम बना दिया, show the relation between the set P and Q। हमें रिलेशन शो करना है, क्या करना है, रिलेशन शो करना है P और Q के बीच में। ये P और Q के बीच में एक सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है और दूसरा रोस्टर फॉर्म में लिखना है और उसके डोमेन एंड रेंज भी बताने हैं।
सेट बिल्डर फॉर्म में कैसे लिखेंगे, तो पहले आप इस डायग्राम के अकॉर्डिंग देखो कि क्या ये शो कर रही है। पांच का तीन के साथ रिलेशन बनना है, सिक्स का फोर के साथ। क्या मैं इन सबका डिफरेंस करूं तो मेरे पास जो वैल्यू आ रही है वो टू आ रही है। क्या आ रही है? टू, इवन नंबर है, टू आ रही है। तो मैं लिख सकती हूँ इसको, अगर ये मेरे पास क्या है, x है, तो ये y आता है। क्या पांच में से तीन गया, मतलब x में से कितना, तो मेरे पास टू बचा। X में से टू गया तो y आ जाएगा, मतलब फाइव में से टू माइनस कर दूंगी तो y की वैल्यू आ गई थ्री, जो है थ्री। क्या ये फंक्शन बना सकती हूँ? तो मैं लिख सकती हूँ ना, क्या लिख सकती हूँ, y equals to x minus two, ये मेरे पास फंक्शन लिख सकती हूँ। मैंने इसकी हेल्प से मैंने फर्स्ट फंक्शन ये लिख दिया। क्या लिख सकती हूँ, x y सच दैट, ये फर्स्ट है रोज सेट बिल्डर फॉर्म के लिए, x y such that y equals to x minus two, तो मेरे पास ये वैल्यूज आ रही हैं। And where x belongs to क्या हो जाएगा आपका, x और y जो है वो दोनों किससे बिलोंग करेंगे, p एंड q से। X belongs to p, y belongs to q। बन गई first set builder form. Next क्या है, रोस्टर फॉर्म है। अब इनके पेयर्स, रोस्टर फॉर्म क्या है, किसका किसके साथ बन रहा है पेयर, वो रोस्टर फॉर्म लिखनी है आपको सिर्फ। तो देखो y x माइनस टू है, अगर मैं यहाँ पे y five minus two put करती हूँ तभी तो वही आ रही है। तो रोस्टर फॉर्म में सेम वही वैल्यूज लिखनी है, कुछ नया नहीं है। क्या हो जाएगी आपकी रोस्टर फॉर्म? रोस्टर फॉर्म देखो तो कितनी हो गई, पेयर फाइव का थ्री के साथ, फिर आपका क्या है सिक्स का फोर के साथ और सेवन का फाइव के साथ। इसमें डोमेन क्या है, रेंज क्या है, डोमेन्स आपके ये हो गए, इमेज जो बन रही है वो आपकी रेंज हो गई है। तो डोमेन लिख देते हैं इधर, डोमेन भी और रेंज दोनों। देखो डोमेन आपके पास है फाइव सिक्स सेवन और रेंज आपके पास है थ्री फोर फाइव। क्लियर? बहुत ही क्लियर कॉन्सेप्ट है ये, बहुत ही इजी कि सेट बिल्डर फॉर्म कैसे लिखते हैं। रोस्टर फॉर्म में आपकी न्यूमेरिक वैल्यूज आ जाती हैं एंड डोमेन एंड रेंज क्या होता है, ऐसे करना। ये आपका रफ वर्क का पार्ट है, ठीक है, जो मैंने सिर्फ समझाने के लिए बोला। मेन ये है कि कैसे मैं इस दोनों के बीच का रिलेशन जो है वो शो मुझे क्या हो रहा है, मुझे यही चीज हुई ना शो कि y माइनस अगर मैं टू करती, x माइनस टू करती हूँ तो y निकल जाता है। क्या हो गया कि पांच में से अगर मैं दो हटा दूं तो तीन मिलता है ना, सिक्स में से भी थ्री माइनस कर दूंगी, टू कर दूंगी तो मेरे पास फोर आ जाता है, सेवन में से भी टू करती हूँ तो मेरे पास फाइव आ जाता है। तो मैंने ये फंक्शन बना दिया और उसी फंक्शन के थ्रू मैंने सेट बिल्डर फॉर्म में लिख दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है अब आपका, लेट ए क्या दे रखा है, बोला है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला हुआ है कि लेट ए जो है वन बाय टू थ्री, कितना दे रखा है one by two three, one two three four six दे रखा है। Let R be the relation on A, define A B such that A B belongs to A, B is exactly divisible by A. बोला कंडीशन में क्या है, सेट तो दे रखा है फर्स्ट, और जो रिलेशन बोला है वो A B such that A, A से बिलोंग कर रहा है बी, बी हमेशा हमारा जो भी है वो एग्जैक्टली डिवाइड होना चाहिए ए से, पूरा का पूरा डिवाइड होना चाहिए। और डोमेन रेंज रोस्टर फॉर्म लिखनी है, बट पहले हमें वो बनानी पड़ेंगी। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे एरो डायग्राम के हेल्प से क्वेश्चन सॉल्व करूँ। देखो क्या है, ए भी यही है, बी अब नॉर्मल है, ये है one two three four five, five नहीं है, फोर सिक्स है। इस साइड भी यही लूंगी। मुझे इनमें पेयर बताना है कि इसको इससे मैं डिवाइड करने पर कौन कौन से ऐप से पेयर बन रहे हैं जो पूरे के पूरे डिवाइड हो रहे हैं, पूरे के पूरे। वन को वन से डिवाइड करूंगी तो वन आ जाएगा, मतलब पूरा का पूरा कैंसिल डिवाइड हुआ। तो मैं फर्स्ट पेयर जो रोस्टर फॉर्म में मुझे लिखना है फर्स्ट, वो क्या लिख सकती हूँ, वन का वन के साथ, क्योंकि हो रहा है ये डिवाइड। वन का टू के साथ डिवाइड करूंगी तो क्या बनेगा, बनेगा ना। अगर मैं वन का टू के साथ पेयर बनाऊंगी तो तब भी बनेगा वन का टू के साथ, तब भी बन रहा है वन और टू। सेम वन का थ्री के साथ भी बनेगा, वन का फोर के साथ भी बनेगा और वन का सिक्स के साथ भी बनेगा, क्योंकि वन एक ऐसा नंबर है हर किसी के साथ डिवाइड कर लो वो पूरा कट हो जाता है, एग्जैक्टली वैल्यू आ जाती है, एग्जैक्टली डिविजिबल होना चाहिए। टू देखो, अगर मैं टू का वन के साथ करती हूँ एग्जैक्टली डिविजिबल नहीं होगा, वन बाय टू करूंगी तो पॉइंट फाइव आएगा, तो वो नहीं हो रहा। टू का टू के साथ करूंगी तो डायरेक्ट कट हो जाएगा। नेक्स्ट मैं लिख सकती हूँ ना, टू का टू के साथ हो जाएगा, यहाँ पे लिख दिया। नेक्स्ट, क्या टू का थ्री के साथ होगा? नहीं होगा। क्या टू का फोर के साथ होगा? हो जाएगा, क्योंकि फोर को टू से डिवाइड करने पर टू आ जाएगा, तो टू का पेयर फोर के साथ बन गया। क्या टू का सिक्स के साथ होगा? हो जाएगा, क्यों नहीं होगा, थ्री बार में आता है, तो टू और सिक्स, ये टू के भी पेयर्स बन गए। अब नेक्स्ट आगे थ्री की बात करूं तो थ्री में चेक करूं तो थ्री में क्या होता है, थ्री का वन के साथ जो ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है, थ्री का टू के साथ नहीं होगा, बट थ्री का थ्री के साथ हो जाएगा, थ्री का फोर के साथ नहीं होगा, सिक्स के साथ हो जाएगा। तो दो पेयर बन गए, थ्री का थ्री के साथ डिवाइड करने पे एग्जैक्टली कट होएगा और थ्री का सिक्स के साथ। फोर का पेयर बनाओगे तो फोर का टू के साथ, टू बाय फोर नहीं, फोर का फोर के साथ और फोर का सिक्स के साथ भी नहीं, तो फोर और फोर हो गया। सेम एज इट इज। अब देखो सिक्स का।
सिक्स का सिक्स के साथ ही होगा और कोई तो पेयर है ही नहीं कि डिवाइड हो जाए। तो ये आपकी क्या हो गई, रोस्टर फॉर्म। रोस्टर फॉर्म में लिख दिए, ब्रैकेट लगा दो इनके आगे, ये रोस्टर फॉर्म्स के पेयर्स बन गए, फर्स्ट निकल गए। ऐसे ही अब आपको नेक्स्ट आगे क्या लिखना है, डोमेन बताने हैं रिलेशंस के और रेंज बतानी है। तो देखो डोमेन, अब यहाँ ध्यान से देखना, और कोडोमेन्स क्या होता है, कोडोमेन हमारे सारे होते हैं, बट डोमेन हमारे वो होते हैं जिनका रिलेशन बनता है। तो यहाँ रिलेशन वन तो सबके साथ ही रहा है, वन का भी, टू का भी, थ्री का भी, फोर का भी, सिक्स का भी। तो रेंज क्या हो जाएगी, वन के साथ भी, टू के साथ भी, थ्री के साथ भी, फोर के साथ भी, सिक्स के साथ, सबके साथ ही बन रही है। तो मैं लिख देती हूँ डोमेन, जो सेकंड पार्ट है वो आपके पास कितनी है, वन टू थ्री फोर और सिक्स। इसके बाद थर्ड पार्ट रेंज, वो आपके पास कितनी आ रही है दोस्तों, one two three four six, same सबकी इमेज बन रही है ना, क्योंकि क्वेश्चन इजी था, इस टाइप का क्वेश्चन भी आएगा तो कर लोगे, बहुत इजी है। बस एरो डायग्राम बनाओ और उससे डोमेन और रेंज निकालो। अगर कोई रोस्टर फॉर्म में देना है, कोई फंक्शन दे रखा है तो उसके अकॉर्डिंग करो बस, और कुछ नहीं है इससे एक्स्ट्रा कुछ क्वेश्चन में नहीं पूछा जाएगा, क्वेश्चन में सिर्फ इतना ही पूछा गया और इजी है। क्वेश्चन सिक्स देखो, क्वेश्चन सिक्स क्या है, determine the domain and range of the relation R defined by R, जो दे रखा है फंक्शन दे रखा है एक्स, एक्स प्लस फाइव, ये इसको भी करते हैं इजी। कैसे होगा ये रिलेशन जो दे रखा है R x x plus five such that x किससे बिलोंग कर रहा है, zero one two three four five, ये हो गया। अब क्या करना है मुझे, क्या डोमेन लिखना है, रेंज लिखना है, तो एरो डायग्राम तो बनानी पड़ेगी ना। इसके लिए क्या करूंगी, सबसे पहले एक्स जीरो लेती हूँ, इसमें निकालते हैं, एक्स जीरो लूंगी तो जीरो प्लस फाइव ये कितना आ जाएगा, फाइव, मतलब जीरो और फाइव एक पेयर बन गया, यही बनेगा। इसकी अगर मैं एरो डायग्राम बनाती हूँ, यहाँ जीरो लेने पे कितना आया, फाइव, जीरो लेने पे फाइव, दूसरा वन लिया, वन लेने पे कितना आ जाएगा, वन, दूसरा वन प्लस फाइव सिक्स, तो सिक्स आ गया, राइट। सेम टू लूंगी, टू लिया, टू प्लस फाइव सेवन आ गया, तो टू लेने पे कितना आ गया, सेवन आ गया। Same as it is three लूंगी, थ्री, थ्री प्लस फाइव कितना आ जाएगा, एट, तो थ्री लेने पे कितना आ गया दोस्तों, एट आ गया। फोर लेने पे कितना आ जाएगा आपके पास, फोर और नाइन। ऐसे ही फाइव लेने पे फाइव, फाइव में आप कितना ऐड करना है, फाइव ही तो ऐड करना है, टेन आ जाएगा।
ये चीज आ गई। अब देखो ध्यान से, ये बन गए एरो डायग्राम। अब इसमें मैं क्या लिखना है, सिंपल सा रेंज लिखना है, डोमेन लिखना है, बन जाएगा। इसमें रेंज क्या होती है, सिर्फ करती हूँ रेंज, और दूसरा मुझे डोमेन्स लिखने हैं। तो रेंज जीरो लेने पे फाइव आया, वन लेने पे सिक्स, इस पे ये, ये जीरो पे फाइव है तो क्या हो गई रेंज, क्या हो गई फाइव सिक्स सेवन एट नाइन और टेन। डोमेन्स वो सारे हो गए zero one two three four five, हो गया। इजी था ना, बिल्कुल आसान था, ऐसे ही क्वेश्चन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, question seven, write the relation R x x cube such that is x. बहुत ही पिछले वाले की तरह ही है, बट ध्यान से देखो क्या बोला है। रिलेशन आर जो दे रखा है वो बोला है आपको x such that x cube such that x जो है वो एक प्राइम नंबर है, पर वो टेन से छोटा होना चाहिए। एक्स आपका एक प्राइम नंबर है और लेस देन होना चाहिए टेन से, रोस्टर फॉर्म में लिखना है बस हमें। तो देखो प्राइम नंबर होते कौन कौन से लेंगे टेन से छोटे, टू थ्री फाइव और सेवन, ये ले लेंगे क्योंकि टेन से छोटे तो यही है। अब इनका कर देना है हमें, टू है, थ्री है, फाइव है, सेवन है। टू का क्यूब, थ्री का क्यूब, फाइव का क्यूब और सेवन का क्यूब। तो देखो क्या हो, अब मेरे को इसका क्यूब कर देती हूँ, ये एट आ गया, ट्वेंटी सेवन आ गया, ये वन ट्वेंटी फाइव आ गया और ये थ्री फोर थ्री आ गया। ये निकाल लिए मैंने, ये निकल गए, फाइंड हो गए। अब क्या है कि ये मैंने क्या वैल्यू, डोमेन वैल्यू थी जो पुट करने पे रेंज निकल गई। रोस्टर फॉर्म बना लूं, कैसे बनेगी रोस्टर फॉर्म, क्या बनेंगे पेयर्स, ब्रैकेट में लिखेंगे टू लेने पर एट आया, थ्री लेने पे ट्वेंटी सेवन आया, ऐसे ही फाइव लेने पे वन ट्वेंटी फाइव आया और सेवन लेने पर थ्री फोर थ्री आया। बस यही था, सिंपल सा क्वेश्चन था, कुछ नहीं है इसमें, जो हो गया आपका आंसर फाइंड हो गया। आसान था क्वेश्चन, कुछ नहीं है, बहुत इजी क्वेश्चन था, हो गया। नेक्स्ट देखो, let A equals to X Y Z. क्या बोला है कि ए जो दे रखा है वो एक्स वाई जेड दे रखा है एंड बी वन टू दे रखा है। नंबर ऑफ रिलेशन बताना है ए से बी का, मतलब कि ए जो है वो है एक्स वाई और जेड और बी जो है वो है वन और टू, दोनों के बीच का रिलेशन बता दो। ए और बी कितना दे रखा है, एक्स वाई जेड वन और टू। एक्स का इसके साथ, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, ये लाइन ड्रॉ करो। वाई का इसके साथ, इसके साथ, जेड का इसके साथ, इसके साथ, हो गया। अब इनका क्या रिलेशन बताना है, पेयर बनाओ, एक्स का वन के साथ, फिर एक्स का टू के साथ, सेम एक्स का वाई का वन के साथ, वाई का ही जेड के साथ, वाई का ही टू के साथ, सेम जेड का वन के साथ, जेड का टू के साथ, बन गया। ये आपके रिलेशन के पेयर्स बन गए। बस यही करना था जो ए टू बी बन रहे हैं। ये बन गया आपका relation from A to B. Easy था क्वेश्चन, हो जाएगा आपसे। इस टाइप का क्वेश्चन भी आता है। तो नेक्स्ट देखते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि let R be the relation on Z. अब देखो थोड़ा ध्यान से, आर जो है एक रिलेशन दे रखा है दोस्तों, क्या दे रखा है, एक रिलेशन दे रखा है जेड जो डिफाइंड होता है by R A B such that A B B जो है वो जेड बिलोंग कर रहा है, A minus B is an integer, find the domain and range of R. Domain भी निकालना है, रेंज भी निकालना है। फंक्शन क्या है, R A B such that A B belongs to Z, A minus B, A minus B क्या होना चाहिए आपका, इंटीजर होना चाहिए।
इजी सा क्वेश्चन है, इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, बट समझना जरूरी है। बोला है कि ए और बी सच दैट ए जो है बी, ए और बी दोनों है बिलोंग कर रहे हैं जेड से। जेड क्या होता है? जेड कहाँ से आ गया, ये कहाँ से आ गया? जेड आपके इंटीजर्स होते हैं, पढ़ा होगा बचपन में, वही है कि जेड आपके इंटीजर्स होते हैं। इंटीजर्स वो वैल्यू नंबर्स जो नेगेटिव पॉजिटिव जीरो also include होते हैं, सारे नंबर्स आते हैं। बोला है कि ए और बी जो दो सेट्स जो भी है आपके, उन दोनों का डिफरेंस करती हूँ तो मेरे पास जो आंसर आएगा वो इंटीजर होना जरूरी है। तो ऑब्वियसली बात है कि जो ए और बी होंगे हमारे पास वो दोनों ही क्या होंगे, इंटीजर होंगे। क्यों? क्योंकि सारे ही नंबर्स होते हैं। माइनस फोर इंटीजर है, minus two is also integer, करोगे तो माइनस का सिक्स आएगा, minus six is also integer. कोई भी एग्जाम्पल ले लो आप, कोई भी एग्जाम्पल, टू माइनस फोर करोगे तब भी माइनस टू आ रहा है तो वो भी इंटीजर है, ये टू भी इंटीजर है, माइनस फोर भी इंटीजर है, है ना। तो यहाँ क्या हो गया कि कोई भी नंबर्स जो आपस में इंटीजर कर रहे हो, चाहे जीरो के साथ कर लो, six minus zero six, six is also integer. कोई भी नंबर्स ले लो आप, ए और बी जो इंटीजर हैं दोनों, उन दोनों का डिफरेंस करोगे तो आपके पास इंटीजर ही आएगा, आपके पास इंटीजर ही आएगा। रैप करते हैं। क्या इसका मतलब क्या हुआ कि जो ए है वो क्या है, जेड, क्या है ए आपका जेड है। और दूसरी बात अगर मैं बात करूं बी, वो भी जेड ही होगा, इंटीजर ही होगा, क्योंकि ए माइनस बी और z minus z minus z ही आएगा। तो ये लाइन लिख सकते हो आप, और कोई बात नहीं है। जिसमें आप डोमेन और रेंज भी निकालोगे तो वो भी आपके जेड जेड ही आएंगे, इंटीजर्स ही आएंगे। तो डोमेन भी आपका क्या होगा, इंटीजर्स के इक्वल होगा, ब्रैकेट में लिख दो जेड। दूसरी बात अगर मैं करूं रेंज की, तो रेंज भी इंटीजर के इक्वल होगा जेड। दोनों चीजें हो गई। क्वेश्चन इजी था, कुछ नहीं करना, बस ये लिखना है आपको और कुछ नहीं करना, बस सिर्फ आपको डोमेन एंड रेंज बतानी थी इस रिलेशन के अकॉर्डिंग। तो इंटीजर्स का जब भी डिफरेंस करेंगे तो आंसर इंटीजर ही आना है। हम दोनों साइड इंटीजर ले रहे हैं और इंटीजर को ही डिफरेंस कर रहे हैं तो आंसर क्या आएगा आपका, डिफरेंस जो आएगा वो इंटीजर ही आएगा। हमने अब नो क्वेश्चंस, नाइन क्वेश्चंस इस एक्सरसाइज में करे हैं, ठीक है। और जितने भी टाइप्स के हमने क्वेश्चंस किए हैं स्टार्टिंग से लेकर, बहुत ही इजी थे।
इजी इजी क्वेश्चंस हैं, कोई टफ इसमें था नहीं ना दोस्तों। हमने जितने भी टाइप्स के क्वेश्चंस किए हैं बहुत ही इजी टाइप्स के क्वेश्चंस किए हैं। आपको क्या करना है, सिर्फ इन्हीं क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करनी है और इसी से रिलेटेड एक्स्ट्रा क्वेश्चंस लेने उठाने हैं। अपनी एनसीईआरटी की बुक उठाओ, उसके एनसीईआरटी के एग्जांपल्स कर दो, इसी से रिलेटेड जितने भी दे रखे हैं, अगर दो हैं तीन हैं जो भी हम करो। और क्या करोगे, इनकी तो प्रैक्टिस करोगे करोगे और आप अपने सैंपल पेपर करो साथ के साथ, क्या कह रही हूँ मैं आपको, सॉल्व करो तो इजी रहेगा। ठीक है, एक सैंपल पेपर उठाओ, एक्स्ट्रा बुक्स ले कोई, वैसे जरूरत नहीं है, बट अगर ये कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से क्लियर है तो आप कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप कर लोगे कि डोमेन कैसे निकालते हैं, रेंज कैसे निकालते हैं, को डोमेन क्या होते हैं आपके, और रोस्टर फॉर्म क्या होती है, सेट बिल्डर फॉर्म क्या होती है। तो सेट्स जाके पढ़ो पहले। सबसे पहले आपको क्या करना है, सेट चैप्टर पढ़ो, उसमें ये चीजें होती क्या है, बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है, डिटेल में पढ़ना, तब आपको ये चैप्टर दोनों सेट एंड रिलेशन दोनों एक दूसरे से क्या है, रिलेशन चैप्टर और फंक्शन जो भी आपका सेट से रिलेट कर रहा है, रिलेट कर रहा है तो अच्छे से पढ़ो ना। सोचोगे सेट हमने ढंग से पढ़ा नहीं, चलो नेक्स्ट चैप्टर पढ़ लेते हैं, अब नेक्स्ट चैप्टर उससे रिलेटेड है, तब क्या करोगे, तब तो आपको पढ़ना पड़ेगा ना, तो पहले ही पढ़ के रखो ना, पहले ही प्रैक्टिस करके रखो तो ज्यादा इजी है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे अब हम आपको। नेक्स्ट एक्सरसाइज से पहले आ, कुछ इंट्रोडक्शंस हैं Functions के बारे में जानेंगे कि क्या होते हैं Functions, टाइप्स क्या होते हैं, उससे रिलेटेड पढ़ेंगे। रिलेशन का जो था वो यहीं तक था, रिलेशन का पार्ट आपका ओवरऑल इतना ही है, बहुत ईजी है। क्या क्या निकालना था इस एक्सरसाइज में, कोडोमेन, डोमेन और रिलेशन वाले में। ठीक है, तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best.